ये tension क्या है? फिर से एक बार tension देने आ गया हूं। नहीं नहीं, tension नहीं, tension के ऊपर बताने आ गया हूं। जी हाँ, आज का जो मुद्दा है वो यही है कि किस प्रकार, इससे पहले जो वीडियो बनाई थी मैंने उसमें बताया था कितने प्रकार की tension होती है एक एक्टर को ड्यूरिंग ऑडिशन या performance. आज मैं बताऊंगा कि tension जो है कैसे अफेक्ट डालती है या किन-किन एरियाज पर आपके अफेक्ट पड़ता है, tension के कारण आपकी performance कहां बिगड़ती है, इसी मुद्दे पर आज मैं बात करूंगा। तो जी हां, आप जुड़ चुके हैं Natyaved acting research centre से, मेरे यानी कृष्णा राज के साथ में। अगर आप चैनल पर नए हैं तो पता है ना क्या करना है, सब्सक्राइब कर दो, है ना, बेल आइकन को दबा दो, जिससे कि सारी वीडियो आप तक मिलती रहे, पहुंचती रहे, है ना। तो चलिए देरी नहीं करते हैं भाई, वीडियो को शुरू करते हैं कि tension किस तरीके से अफेक्ट डालती है आपकी acting स्किल पर। तो भाई पहली, पहली क्या है, tension आते ही आपका वोकल कॉर्ड पर सबसे ज्यादा इफेक्ट पड़ता है, मतलब आपकी वॉइस एंड स्पीच पर सबसे ज्यादा इफेक्ट पड़ता है, बराबर। आपका भाई tension में आप देखोगे आपका ये चोक होना स्टार्ट हो जाता है, तभी फंबल आता है, इतनी Nervousness, दिल धक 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 करने लगता है। तो tension के पहले कारण की वजह से आप कहीं पर भी, आप रियल लाइफ में भी देख लेना यार, जैसे आपको tension होती है आप देखना ठीक से बोल नहीं पाओगे, सबसे पहला ही आपका जो गला है वो चोक हो जाएगा। और वो tension क्यों हो रही है? क्योंकि ब्रीदिंग पैटर्न चेंज हो गया है। ब्रीदिंग पैटर्न पे एक वीडियो, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो बनाऊंगा कि क्योंकि सबका निचोड़ ब्रीदिंग पैटर्न है, ये समझ लो, चाहे वो इमोशन हो, चाहे वो tension हो, चाहे वो रिलेशन को एक्टर के साथ में हो, इन सारी चीजों का निचोड़ अभिनय का बहुत तगड़ा रोल है ब्रीदिंग से, जरूर बताऊंगा, है ना। तो कुछ भी भाई मिस मत करना, बराबर। तो क्या है कि पहले क्या है, वोकल कॉर्ड पर सबसे ज्यादा इफेक्ट पड़ता है आपके tension के कारण होने में, या वोकल कॉर्ड पर सबसे ज्यादा इफेक्ट पड़ता है कि भाई जैसे ही आप tension में आते हो वोकल कॉर्ड आपकी चोक हो जाती है, नर्वस, पहली चीज हो गई। दूसरा फिजिकल मूवमेंट। अब ये फिजिकल मूवमेंट क्या है, जैसे ही आप tension में आते हो आपको देखना आपकी बॉडी लैंग्वेज चेंज हो जाती है, आपके एक्सप्रेशन बदल जाते हैं। कैसे यार, कैसे एक पुलिस वाला आपको भांप लेता है या आपने कुछ गलत करा है, आप देखोगे ना, क्योंकि आपको tension होने लगती हो, और जैसे ही tension आती है तो भाई आप क्या होगे, ब्रीदिंग पैटर्न रिलैक्स नहीं होगा, तो आप जो चल रहा है दिमाग में वो आपकी बॉडी दिखाएगी दिखाएगी। आपकी दिमाग में जब tension चल रही है तो आपकी performance में भी वो tension दिखेगी ना। कैमरा तो इतना क्लोज है यार, ये तो छोटे-छोटे मूवमेंट को पकड़ लेता है, तो आपकी tension को नहीं पकड़ेगा, बराबर। हाँ, अब tension का मतलब सिर्फ फंबल से नहीं होता, बहुत बार बहुत बार आपके आईबॉल में भी tension दिख जाती है। तो भाई tension जो है बॉडी मूवमेंट पर भी आपके अफेक्ट डालता है। दो पॉइंट समझ में आ गए। तीसरे पॉइंट की अगर मैं बात करूं, तीसरा पॉइंट क्या है, इमोशंस पर बहुत इफेक्ट डालता है। आप जो इमोशन पोर्ट्रे करना चाहते हो, आप tension में देखोगे वो इमोशन पोर्ट्रे नहीं हो पाता है।
बराबर। ये बहुत बार अच्छा भी होता है और बहुत बार गलत भी होता है। मतलब अगर मैं इसको और तरीके से समझाऊं तो कैसे समझाऊंगा कि जैसे एक्टर के पास tension आती है, चाहे वो tension किसी की भी हो, को एक्टर की tension हो, सेट की tension हो, लाइट की tension हो, डायरेक्टर की tension हो, विभिन्न प्रकार की tension इससे पहले मैंने अलग वीडियो में बता रखी है। अब बता रहा हूं कि किस तरीके से ये कहां कहां अफेक्ट डाल रही है आपकी परफॉर्मेंस में। तो भाई इमोशंस, जो आप इमोशन, जो कैरेक्टर का इमोशन है, जो आपका इमोशन है, जो बिल्ड करके आप बना सकते थे, वो tension के कारण आपका बिल्ड नहीं होगा। तभी आप कहते हो ना, अरे यार आज मैंने कुछ फील नहीं करा यार, आ, मेरा एक्ट अच्छा नहीं गया। कैसे पता चल जाता है? क्यों? क्योंकि दिमाग में भसड़ कुछ और चल रही है ना। तो दिमाग की भसड़ को ठीक करना पहले tension. अब ये tension, सबसे बड़ी tension पता है क्या होती है एक्टर को? बताओ क्या होती है? तुम्हें पता है, लाइन, लाइन, ये दिमाग में जो लाइनें चलती रहती है ना, अरे यार एक लाइन गई दूसरी लाइन, लाइनें ना भूल जाऊं, ये जो सबसे बड़ी tension है, ये, ये तो जहर है समझ लो, ठीक है। तो भाई तीन पॉइंट समझ में आए कि किस तरीके से ये अफेक्ट कर रही है आपकी परफॉर्मेंस स्किल को। कि भाई चौथे पॉइंट में ये है कि tension आपके कहां इफेक्ट डाल रही है, मूवमेंट एंड प्रॉप्स। अब ये क्या है कृष्णा सर, इसे भी समझा दो। देखो यार, tension जैसे ही आपके आती है तो आप ठीक तरीके से अपनी प्रॉपर्टी, कॉस्ट्यूम, इनका इस्तेमाल करना ही भूल जाते हो। देखना आप, आप सोचते हो कि यार मैं ना इस, इस कप का इस तरीके से इस्तेमाल करूंगा या इस तरीके से अपनी प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करूंगा, लेकिन इतनी नर्वसनेस के कारण आपको क्या है, आप वो प्रॉपर्टी का ठीक से, वो प्रॉपर्टी का यूज करने में आपके हाथों में tension दिखती है, ठीक से पेन पकड़ने में tension दिखती है, पेपर पढ़ रहा है उसमें tension दिखती है। तो प्रॉपर्टी के साथ में आप कंफर्टेबल नहीं होते हो, प्रॉपर्टी या कॉस्ट्यूम के साथ में, या आप कोई भी मूवमेंट ले रहे हो या ब्लॉकिंग ले रहे हो उसमें भी आपकी tension दिखती है। कभी-कभी आपको बोला जाता है कि आप मार्क पे आके इधर लुक देना है, आप मार्क पे आए लुक दिया, तो आपको tension के कारण, क्योंकि भसड़ तो दिमाग में चल रही थी लाइनों की, है ना, अब उसके कारण आपकी ब्लॉकिंग, आप इसको भी खराब कर रहे हो। तो ब्लॉकिंग और मार्किंग और मूवमेंट या प्रॉपर्टी, इनका भी जो रिलेशन है, ये जो बॉन्डिंग बननी चाहिए थी वो भी नहीं बन पाती है आपके कैरेक्टर के साथ में, बराबर। आपको चौथा पॉइंट समझ में, पांचवें पॉइंट के बारे में बात करते हैं। पांचवा पॉइंट क्या कहता है, chemistry with co actor, chemistry with co actor. अब ये केमिस्ट्री देखो, केमिस्ट्री अपने आप में एक है, को एक्टर के साथ में केमिस्ट्री के बारे में अगर मैं बात करूं तो यार केमिस्ट्री क्या होती है, पहले हम केमिस्ट्री को समझ लेते हैं फिर को एक्टर को समझेंगे। तो केमिस्ट्री तुमने पढ़ी है ना, कि मैं बोलूंगा कि मेरे और मेरी बहन की केमिस्ट्री अच्छी नहीं है, कारण रिलेशन एक ही है लेकिन केमिस्ट्री अच्छी नहीं है। उसके पीछे कारण है बॉन्ड का। किसका? बॉन्ड का। मेरे भाई का मेरी बहन के साथ में रिलेशन बहुत अच्छा है, उन दोनों की केमिस्ट्री बहुत अच्छी है, मेरी केमिस्ट्री अच्छी नहीं है। कारण क्या है?
मेरा मेरी बहन के साथ में बॉन्ड H2O मिलकर बनाता था क्या? वाटर, बराबर। तो हाइड्रोजन के एलिमेंट लिए, ऑक्सीजन के एलिमेंट, इन दोनों को मिलकर ही, इन दोनों के बीच की चीजों को मिलकर ही तो केमिस्ट्री बन रही है। तो केमिस्ट्री क्या है, को एक्टर के साथ में बिल्ड नहीं हो पाती है। को एक्टर समझ में आया, जो भी आपका सहायक एक्टर है उसके साथ में आपका सही तरीके से केमिस्ट्री रिलेशन नहीं बिल्ड हो पाता है। केमिस्ट्री विद को एक्टर पर एक अलग से टॉपिक बनाऊंगा, क्योंकि ये जो टॉपिक बता रहा हूं मैं, ये अपने आप में, अपने आप में एक एक चैप्टर है जो टॉपिक बता रहा हूं, और इनकी अपने आप में एक एक अलग अलग बहुत एडवांस लेवल की एक्सरसाइजेस है जो सिर्फ और सिर्फ मैं ही करवा सकता हूं। ये भी अब मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं, ये मैं घमंड में कह रहा हूं, नहीं, ये रिसर्च है। हो सकता है कि मेरी वीडियो देख के बहुत सारे यूट्यूबर होंगे जो कि कॉपी कर ले, कंटेंट को कॉपी कर ले, लेकिन यार जो मैं सिखाऊंगा, क्योंकि मैंने रिसर्च करी है दस साल यार इस चीज पर, तो क्योंकि मैं सिस्टम को लेकर चल रहा हूं, मैं कोई एक्टिंग नहीं पढ़ाने आया हूं तुम्हें, मैं तुम्हें तुम्हारा सिस्टम समझा रहा हूं कि तुम्हारा तुम्हारे पिता के साथ में केमिस्ट्री क्या है, मां के साथ में केमिस्ट्री क्या है, ये अपने आप में एक चैप्टर है, है ना। तो भाई समझ में आया, केमिस्ट्री समझ में आया, ठीक है। इस पर भी हम एक्सरसाइजेस करेंगे बाद में, अभी कुछ और टॉपिक चल रहा है, है ना। तो भाई अब सबसे लास्ट जो पॉइंट है, मेंटल फोकस। भाई ये जो है ये गड़बड़ कर देता है कहानी। क्यों? क्योंकि देखो आपका tension आपको है, उस किरदार को tension नहीं है, ये समझो। किरदार अलग है और तुम अलग हो। तुम्हें tension है कि भाई लाइनें भूल जाओगे, ये भूल जाओगे, उस कैरेक्टर को कोई tension नहीं है, चरित्र को सब कुछ पता है अपने बारे में। तो जब तक तुम अपने आप को पीछे नहीं करोगे, चरित्र को आगे नहीं करोगे, तब तक tension बनी रहेगी। चरित्र को आगे चलाने दो ना, गाड़ी को तुम ड्राइव कर रहे हो, स्मूथ तरीके से ड्राइव करो, भरोसा रखो खुद पर, अपनी कला पर। इतनी मेहनत करोगे, इतनी चीजें, मतलब डिटेलिंग में यार, जब तुम रिसर्च करोगे, अपने सिस्टम को पढ़ोगे, जानोगे, तो एक्टिंग कैसे नहीं आएगी, मैं मान ही नहीं सकता नहीं आएगी। हाँ, काम के ऊपर नहीं कह सकता कि काम तुम्हें आज मिलेगा, कल मिलेगा या परसों मिलेगा, इसकी कोई गारंटी नहीं है। देखो सत्य बोलना मेरा काम है, सच बोलूंगा। क्यों? कारण क्या है? क्योंकि उसके अपने एक अलग फंडे हैं, उसमें नेटवर्किंग बनानी पड़ती है, चीजें बनानी पड़ती है, लेकिन वो सब कुछ नेटवर्किंग से भी नहीं होता है। क्राफ्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन यह है कि एक तरफ आपका काम है यह है यार, कम से कम क्राफ्ट पे तो अपनी पकड़ मजबूत कर लो यार, इतनी कर लो कि कोई आपको टोक ना सके, बराबर। I hope आपको ये सारे point one by one, one by one, छह पॉइंट समझ में आए होंगे कि tension कैसे अफेक्ट करती है एक एक्टर की परफॉर्मेंस को।
बराबर। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दे, है ना। कमेंट सेक्शन में लिखो, जितने कमेंट कर सकते हो तुम, दुनिया का कोई भी एक्टिंग से रिलेटेड सवाल पूछो और लिखो, डालो अपने कमेंट सेक्शन में, भाई इस वीडियो में सर अगली वीडियो हमें इस पर चाहिए, जरूर रिसर्च करके बताऊंगा, क्योंकि मैं और आप मिलकर इस चैनल पर रिसर्च कर रहे हैं और ऐसी रिसर्च करेंगे जो नाट्य शास्त्र से लेकर मेथड एक्टिंग तक पढ़ाऊंगा मैं आपको, जो कोई नहीं बता सकता। ये भी फैक्ट है, कोई नहीं बता सकता, क्योंकि यार एक किसान के बच्चा कहां से दो लाख तीन लाख रुपए फीस पे करेगा यार। अब उस सपने तो उसके भी हैं ना, क्या करें। लेकिन ठीक है, हालांकि मैं खुद, मैं खुद आ, मेरे फादर किसान है, अगर मैं बात करूं तो यार मैंने वो चीजें देखी हैं यार, कैसे लोगों का बेवकूफ बनता है। दो महीने तीन महीने, अरे दो तीन महीने भी सफिशिएंट है, मैं ये नहीं कह रहा, लेकिन दो तीन महीने में पचास चीजें मत करवाओ, दो चीजें करवाओ, उसके सिस्टम पर करवाओ, उस पर पकड़ उसे आ जाए, बस हो जाए। पैसे लेने हैं लो, कोई दिक्कत नहीं है भाई, बीस हजार पच्चीस हजार चालीस हजार फीस लो, लेकिन चालीस हजार अगर तुम दो महीने की फीस रख रहे हो, तीन महीने की फीस रख रहे हो, तो भाई कम से कम नहीं चार लाख रुपए का पढ़ा के दो। मेरी ऐसी सोच है, हो सकता है कि गलत भी हो सकती है, सही भी हो सकती है, लेकिन मैं ऐसा मानता हूं, बराबर। तो भाई चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करो, है ना, जुड़े रहो Natyaved से, फॉलो करो इंस्टाग्राम पर Natyaved थिएटर को, है ना, मुझे तकिश अंडरस्कोर डबल टू को, है ना। मिलते रहेंगे अगली वीडियो के साथ में, तब तक के लिए पता है पढ़ते रहो भाई, एक एक चीज पढ़ते रहो। पैकअप।